हेलो प्रैप मेड्स कैसे वा आप सब लोग स्वागत है आप सभी का अपनी प्यारी मोश्ट वांटिट सीरीज वर्जन 2.0 में और आज हम रे आप्टिक्स पार्ट 2 को कवर करने वाले हैं जिसमें हम लेंसे के बारे में पढ़ेंगे चोटा वीडियो होगा बहुत इंपोर्टेंट वीडियो है और इसके अंदर से क्योशन आने के पूरे पूरे चांसेज है तो बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं आज का वीडियो सबसे पहले कंसेट मैप हमें बहुत जदा इंफॉर्मेशन याद रखने की ज़रुवत नहीं है एक पेज के अंदर पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन जो है वो समेटी जा सकती है जहां लगना आपकी हर इंफॉर्मेशन जो है वो दस अलग अलग तरीके की क्योशन को सॉल करने की बगाते थे आप रियल डेप्थ अपरेंट डेप्थ वाली चीज़े आपने लाश वीडियो के अंदर देखे दी अगर आपकी जो सर्फेस है दो मेडियम को सेपरेट करने वाली अगर वो काव्ड सर्फेस है तो फिर आप बेसिकली ऑबजेक्ट की इस्टेंस इमेज की डि और दोनों medium की जो refractive indexes हैं, उनके बीच में एक relation use कर सकते हो, that will be mu f divided by v minus mu i divided by u is equals to mu f minus mu i divided by r. sign convention आपको ध्यान है, अगर आप incident ray की direction में जाते हो pole से, तो वो positive distances कहीं जाती है, और incident ray के opposite direction में जाते हो pole को origin मानके, तो negatively जाती है distances, तो sign convention हमारा same रहेगा, mu f और mu i का purpose तो आप समझी गए होंगे, कि आपकी ray किस medium से enter कर रही है, वो mu i बन जाएगा, और किस medium में enter कर रही है, व mu f बन जाएगा, तो यह formula सबसे important है, जहाँ पर आपको direct formula based question नहीं मिलेगा, वहाँ पर आपको यह formula बार बार लगाने की ज़रुरत पढ़ सकती है, basic formula, right, इसी को use करके हम lens makers formula निकालते हैं, यहाँ पर lens का मतलब क्या है, कि आपने किसी medium को, जो की surrounding से अलग है, दो curved surface के बीच में bound करके रख दिया, तो इस तरीके से जो structure बनेगी हो, क्या कहलाएगी है, आपकी lens कहलाएगी, दोनों surfaces curved हो, जरूरी नहीं है, एक curved हो सकती है, और दूसरी plane surface भी हो सकती है, तो अलग अलग तरीके के lenses बनते हैं, हमें दो ही तरीके ध्यान लखना है, एक तो converging lens और एक diverging lens मैं बताऊँगा क्यों, सबसे पहले तो lens waker जो formula होगा, तो basically आपने जो lens नाम की structure बनाई है, उसकी जो focal length है, focus की definition है, हो same रहेगी, कि infinite से आने वाली rays जो है, वो कहाँ पर सिमट जानी चाहिए, एक point के उपर जिसको हम focus कहेंगे, या एक point से निकलने वाली rays क्या हो जानी चा तो यहाँ पर primary focus और secondary focus इस तरीके से दो अलग-अलग focus हो सकते हैं, तो हमने basically यह formula निकाला है, यह एक lens के लिए निकाला है, convex भी हो सकता है, concave भी हो सकता है, one upon f will always be equals to mu l, यानि कि diffractive index of material of lens, minus mu s divided by mu s, mu s is nothing but diffractive index of surrounding, times one upon r1 minus one upon r2, यहाँ पर भी धान रखना है, इस formula को लग आने से पहले आपको sign convention जरूर use करना है, अगर आप converging lens लेते हो, तो आपकी जो focal length है, वो हमेशा positive होगी, और अगर आप diverging lens लेते हो, तो आपकी focal length हमेशा negative होगी, converging का मतलब है कि parallel raise आएंगी, lens से गुजरेंगी, और फिर उसके बाद में एक point के उपर converge हो जाएंगी, तो converge तो पक्का वो pole या optical center के उस तरफ होगी, जिस तरफ आपकी जो light rays है, वो travel कर रही है, यानि कि sign convention के according, converging lens का focal length जो है, वो हमेशा positive होनी चाहिए, और diverging lens की focal length जो है, वो हमेशा negative होनी चाहिए, जहार रगना convex lens जो है, वो converging lens की तरह behave करता है, अगर medium की refractive index, जिससे lens बनाया गया है, surrounding की refractive index ज्यादा हो, वही convex lens, diverging lens की तरह भी behave कर सकता है, अगर उस material की जिससे lens बनाया गया है, refractive index, surrounding की refractive index से कम हो जाएगी, तो उस हिसाब से तै नहीं होता, कि आपका lens converging होगा या diverging होगा, ये तै होता है किससे, इन information से, ये जो f है, इसकी information से, तो आप कभी भी अगर confused हो जाओ तो आप तो इस formula को ध्यान रखना, carefully r1 और r2 की value sign convention के according रखना, mu l और mu s की values बहुत ही carefully रखना, आप f की value find out करना, और f अगर positive आजाए, तो समझ जाना lens किस की तरह बहुँ कर रहा है, diverging lens की तरह है, और f negative आजाए, तो समझ जाना lens किस की तरह बहुँ कर रह है, अगर f positive आजाए, तो lens behave कर रहे है, converging lens की तरह है, और f negative आजाए, तो समझ जाना, diverging lens की तरह बहुँ कर रहे है, तो this formula is very important, right, इससे आप figure out कर सकते हो, तो आपको बहुत सारी चीज़े रटनी की जरुरत नहीं है, आप इस formula की थूँ आसनी से find out कर सकते हो, right, lens formula, 1 upon v minus 1 upon u is equals to 1 upon f, बिल्कुल mirror formula जैसा ही है, वहाँ पर plus 3 आपर minus आजाता है, magnification m hi upon ho, ठीक है, वहाँ पर minus v upon u था, mirror की case में यहाँ पर plus v upon u हो जाएगा, sign convention के साथ अपनों को रखना है, f upon f plus u, और f minus v upon f, तो जिस तरीके की information दी जाए, उस तरीके साथ इस formula को apply कर सकते हो, आप कोई सारे के सारे formulas याद होने चाहिए, क्योंकि याद रखना है यह chapter, उन chapters में से एक है, जिसमें आप केवल और केवल formulas के basis पे किसी भी numerical को solve कर सकते हो, right, power of combination of lenses, तो दो lenses अगर एक दूसरे के बिल्कुल contact में है, तो जो power of lens होगी, वो कितने हो जाएगी, अगर focal length के respect में ध्यार चाहो, तो 1 upon F will always be equals to 1 upon F1 plus 1 upon F2, और focal length की जो reciprocal value है, वो ही power of lens क्यालाती है, इसके ऐसा unit, छोटी classes में याद रखते हैं, तो power की form में लिखोगी, तो P is equals to P1 plus P2, मतलब add हो जाती है, power positive भी हो सकती है, negative भी हो सकती है, डिपेंड करता है कि आपकी focal length, sign convention के according positive है, या negative है, और upon F is equals to 1 upon F1 plus 1 upon F2 minus D upon F1 F2, या power की form में लिखोगे, तो P is equals to P1 plus P2 minus D times P1 P2, right, simple microscope, जो आपका convex lens है, ठीक है, convex converging lens है, वो ही simple microscope की तरह behave करता है, और जब आप किसी भी optical instrument की बात करते हो, तो magnifying power किस तरीके से निकाली जाती है, आप बिना instrument के आँख के उपर, उस object को बिलकुल अपनी near side पे रखते हो, तो कितना angle बनाया जाता है, और optical instrument के साथ, जब आप उस object को देखने के कोशच करते हो, तो फिर आपके objective, sorry, eyepiece lens जो है, आपकी आँखों पर जो angle बन रहा है, तो इन दोनों का जो ratio है, वो magnifying power कहलाता है, तो हम इतना confusing तरीके से ध्यान नहीं रखना, हमें तो direct formulas ध्यान रखने है, तो यहाँ पर दो अलग-अलग conditions होगी, लगवखर optical instrument की case में, कि आपकी final image near side पर बन सकती है, यानि कि magnifying power की maximum value, और ज़्यादा से ज़्यादा दूर कहां पर बन सकती है, आपकी infinity के उपर बन सकती है, हमा power when image at D, capital D का मतलब होता है, near side that is 25 cm, तो वहाँ पर अगर आपकी final image बन रही है, तो magnifying power इसका common formula होता है, D upon U, बट इस case में हो जाएगा 1 plus D upon F, और when image, final image is at infinity, तो उस case में M, जिसका common formula D upon U है, इस case में हो जाएगा D upon F, direct ध्यान रखना है, direct question आते है, right, compound microscope, जब image D पर बन रही है, तो M की value हो जाएगी, V upon U, 1 plus D upon F, E, tube length, इसमें दो lenses होता है, जो object की तरफ होता है, उसको objective lens बोला जाता है, जो आपकी arc की तरफ होता है, उसको eyepiece बोला जाता है, और इन दोनों के बीच की distance को adjust किया जा सकता है, इन दोनों के बीच की distance कहलाती है tube length, तो इस case में जो tube length होगी, वो VO plus U, E के equal length, right, when image at infinity, उस case में M की value हो जाएगी, VO upon U, D upon F, E, और L की value हो जाएगी, VO plus F, E, तो formula's direct ध्यान रखने हैं, और direct के formula's आपको apply करने हैं, information को धंसे segregate करके, astronomical telescope के लिए, जब image finally deeper बन रही होगी, तो M की value हो जाएगी, F upon U, E, या FO upon F, E, times 1 plus F, E divided by T, और when image is at infinity, उस case में M की value हो जाएगी, F upon F, E, इत्यान रही हो, इन सारे के सारे cases में final image, जो है, वो object के respect में, उल्टी बनती है, तो अगर आप sign के साथ लोगे, तो negative sign में लगा देना, बढ़ हमें, उस में interest नहीं है, हमें यह देखना है कि कितने गुना increase हो जा इस case में, और उस case में F O plus, इस case में F O plus U V हो जाएगी, और उस case में F O plus F E हो जाएगी, तो यह जो page है, I hope इस page की information आपके लिए कोई बहुत बड़ा काम नहीं है, याद रखना, राइट, हर छोटे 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 पॉइंट के बारे में आपको, special जो भी information मैंने बताई हो, होने बाला है, तो questions की शुरुआत करते हैं, सबसे पहला question लेते हैं, spherical surface of radius of curvature R separates air, which is refractive index having refractive index 1 and from glass refractive index 1.5, ते को glass की refractive index 1.5 या 3 by 2 होती है, पानी की 4 by 3 या 1.33 होती है, और air की होनों होती है, तो इन तीनों के उपर अकसर question आते रहते हैं, इनकी refractive index आप ध्यान भी रख लेन the center of curvature is in glass, तो ऐसी आपकी spherical surface है, ठीक है, और इसकी जो center of curvature है, वो glass वाली side पर है, इसलिए मैंने इसको ऐसा बना है, तो इधर की तरफ तो है आपकी air और इधर की तरफ है आपका glass, ठीक है, इस तरीके से बना दिया, a point object P is placed in air and found to have a real image Q, तो यहाँ पर आपका एक object था, P और इसकी जो image बन रहे है, वो इतनी distance पर बन रहे है, यहाँ पर Q पर, the line PQ cuts the surface at a point O and P O is equals to OQ, ठीक है, यह दे दिया गया है, the distance P O is equal to, तो हमारे लिए आसन कि उश्यने interpret करना, ठीक है, तो हमें तो formula लगाना है, कौन सा हमाना formula लगाना है, mu F divided by V, mu I divided by U is equals to mu F minus mu I divided by R, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, और answer हमें R की form में देना है, mu F और mu I हमें पता है, बात आती है U और V पर, और sign convention बहुत important है, तो चलो, carefully है अपन sign convention लगाता है, सबसे पहले objective distance, तो object तक पहुँचने के लिए, light जारी है इधर, और हमें इस center से object तक पहुँचने के लिए, उसके just opposite direction में चलना पढ़ रहा है, तो इस distance को अगर हम X लिखते हैं, तो sign convention के according, U की value कितनी हो जाएगी, minus X हो जाएगी, और आपको ये वाले distance और ये वाले distance equal बता रखी है, तो V की value sign convention के according कितनी हो जाएगी, positive X हो जाएगी, क्योंकि image तक पहुचने के लिए, आपको और light V को दोनों को same direction में चलना पढ़ रहा है, तो sign convention हमेशा इसी तरीकी से decide रखते हैं, तो U मिल गया, V मिल गया, हमें X की value find out कर नहीं है, R की form में find out कर नहीं है, चलो रखते हैं, mu F, finally glass के अंदर enter कर लिए है, तो glass की refractive index कितनी है, 1.5, V की value कितनी है, X, minus, ये कितना है, 1, U की value कितनी है, minus X, यहाँ पर हो जाएगा 1.5 minus 1, that is, 0.5 divided by R, ये minus minus plus हो जाएगा, तो 1.5 X plus 1 upon X is equals to 0.5 divided by R, ये दोनों add हो जाएगे, तो 2.5 upon X जो है, वो 0.5 divided by R के एकल हो जाना चाहिए, ठीक है, यहाँ पर point से point cancel out किया जा सकता है, 5 से ये cancel out किया जा सकता है 5 बार, तो X की value आ जाएगी 5 times R, यानि कि option number 4 जो है, वो क्या हो जाना चाहिए, correct हो जाना चाहिए, बच्चों मैं पहली कह रहा हूँ, बहुत आसान से question होते हैं, ये cancel out कियो तफ इसली हो जाते हैं कि आप sign convention लगाने में या फिर information को collect करने में कहीना कहीं गलती कर देता हैं, वो गलती आपको नहीं करनी, आपको question असान इसे हो सकता है, next question देता है, तो जब तक कहा नहीं जाएं, तब तक आपको convex lens कैसा मानना है, जो की converging type हो, यानि की medium जिससे बना हुआ है, उसकी refractive index, surrounding की refractive index से ज़्यादा है, तो refractive index ज़्यादा होने का फिर फरक्या पढ़ेगा, ये converge कर देगा, ठीक है, इस तरीके से, तो इसका जो focus point है, या इसकी जो focal length हो, कैसी हो जाएगी, positive हो जाएगी, तो convex lens के लिए जो focal length हो, positive होगी, तो power भी कितनी होनी चाहिए, आपकी positive होनी चाहिए, right, तो two convex lens of focal length, 20 centimeter और 25 centimeter, तो पहले की power हो जाएगी, 1 upon 20, 20 centimeter को 20 divided by 100 लिखा जा सकता है, तो divided by 100 चला जाएगा, ऊपर, और P2 हो जाएगी, 25 centimeter, यानि की वोई, 100 divided by 20, देखो, one upon f लगा रहा हूँ, फिर f की value 20 upon 100 है न, इतरह तो समझ वे आना होगा, आपको, तो इसकी value तो आजाएगी 5, और इसकी value आजाएगी 4, तो net power जो होती है, वो P1 प्लस P2 के एकपल होती है, और दोनों powers प्लस है, तो add हो जाहेगी 5 प्लस 4 कितना हाजाएगा, आपका 9 diopter, यानि की option number 2 जो है, वो क्या हो जाना चाहिए, add हो जाना चाहिए, आसान के उश्यन है, next question गीश्यन है, an equi convex lens has a power of 5 diopter, equi convex, ठीक है, equi convex का मतलब है, जिसकी दोनों radius जो है, वो equal है magnitude के अंदर, sign convention के according हम, उनका sign देखते रहेंगे, right, has a power of 5 diopter, if it is made of glass of refractive index 1.5, then radius of curvature of its surface will be, तो देखो, जिस material से यह बनी होई है, उसकी refractive index है 1.5, और इसका जो surrounding material है, जब तक कहां नहीं जाए, air मानना है, उसकी refractive index होती है 1. इसकी जो power है, वो 5 diopter है, और power positive है, convex lens है न, तो इसकी जो focal length है, वो भी positive हो जाएगी, और उसकी value हो जाएगी, 1 upon 5 meters, ठीक है, और 1 upon 5 meters को, जब आप centimeter में convert करोगे, तो 100 से multiply कर देना, तो 100 divided by 5, that is 20 centimeter, यह इसकी क्या हो जाएगी, focus focal length हो जाएगी, जहां तक जो जो कहा जा रहा है, वो हम करते जा रहा है, if it is made of glass, तो हम lens makers formula अपलाए करेंगे, जो की कहता है, 1 upon f is equals to mu L minus mu s divided by mu s, 1 upon r1 minus 1 upon r2, अगर आप convex lens को देखोगे, ठीक है, तो जो पहली वाली surface है, उसका radius इधर की तरफ होता है, यानि कि positive side में, और जो दूसरी वाली है, उसका radius इधर की तरफ होता है, यानि कि negative side में, sign convention अभी ज्यान रखना है, तो 1 upon f, यानि कि 1 upon 20 centimeter, is equals to mu L minus mu s, तो 1.5 minus 1 करेंगे तो 0.5 रहे जाएगा, divided by 1, 1 upon r, ये तो positive हो जाएगी, और ये वाली negative हो जाएगी, तो minus, minus r, ये minus और ये minus मिलके क्या हो जाएगे, plus, तो इसको गायब कर देते हैं, और 1 upon r, 1 upon r add होके कितने हो जाएगे, 2 upon r हो जाएगे, तो is equals to 0.5 into 2 upon r, 2 into 0.5, 1 हो जाएगा, ये ये कि r की वाली आजाएगे, simply 20 cm, option number 1 जो है, जो गरेक हो जाना चाही, right, next question, a glass convex lens has a focal length of 8 cm, when placed in air, and what would be the focal length of the lens, when it is immersed in water, तो पहले case में, जो focal length है, उसके लिए formula लग जाएगा, 1 upon f1, यानि कि 1 upon 8 cm, convex lens से तो positive लेंगे, is equals to, glass है और पहले air के अंदर रखा हुआ था, तो 1.5 minus 1 divided by 1, times 1 upon r1, minus 1 upon r2, हमें नहीं पता r1, r2 कितना है, जूसरे case में ये कितना हो गया, 1 upon f2 is equals to, आपकी बार आपने कहां रख दिया इसको, with the focal length of the lens, when it is immersed in water, तो material तो आपकी बार 1.5, 1.5 को 3 by 2 भी लिखा जा सकते है, बट सराउंडिंग कौन हो गया, water, water के लिए जो refractive index होती है, उसको 1.33 भी लिख सकते हो, calculation हासान हो जाए, इसलिए 4 by 3 लिख लो, ज्यादा हासान है, 1.33 को आप 1 by 4 by 3 भी लिख सकते हो, divided by surrounding की refractive index, that is 4 by 3, times 1 upon r1, minus 1 upon r2, अब यह हमारे किसी काम का नहीं है, तो हम क्या करते हैं, इस equation से इस equation को divide कर लेते हैं, तो 3 into 3, 9, 4 into 2, 8, तो 9 minus 8 बचेगा, 1 divided by 6 बचेगा, 1 divided by 6, यह उपर चला जाएगा, 3 divided by 4, times 1 upon r1, minus 1 upon 8, 3 से 6 कैंसल हो जाएगा, 1 upon f2 की value बचेगी, 1 upon 8, times 1 upon r1, minus 1 upon 8, ठीक है, तो अब इसको और इसको आपन divide कर सकता है, divide करें, ठीक है, तो इसको इसको divide करेंगे, तो f2 तो चला जाएगा, उपर 8 cm रह जाएगा नीचे, इसको इसको divide करेंगे, तो यह 8 चला जाएगा, उपर और 1.5 में से 1 चला गया, तो कितना मचेगा, 0.5 into 8 हो जाएगा और यह पूरा का पूरा ब्रेक्ट और यह पूरा का पूरा ब्रेक्ट एक दूज़े को cancel out कर देगी ठीक है तो f2 की value निकाल नीती हमें तो 0.5 को 8 से अगर multiply करोगे तो अपन f2 की value finally इस तरीक भी से लिख सकता है 8 into 8 और 0.5 को लिखा जा सकता है 1 divided by 2 2 से ही 4 by चला गया 8 into 4 गरोगे तो 32 cm यानि कि option number 4 जो है यह हो जाना चाहिए correct हो जाना चाहिए तो ऐसे question पूछे जाने की पूरी-पूरी सम्माह होना है आसान सा question होगा simple formula एपलाए करना है carefully ध्यार मैठना है यहाँ पे care ज्यादा important है ना आप कितना attention के दाक्षिशन करते हैं next question देखे एक आ कॉन्वेक्स lens is made up of three different materials as shown in figure for a point object placed on its axis the number of images formed are तो इस question को मैंने purposefully include गिया है lens को आप दो तरीके से कार सकते हो horizontally और vertically जब horizontally cut करते हो आप lens को तो lens की जो focal length है उसके उपर focus जो point है या focal length कहलो उसके उपर कोई फरक नहीं पड़ता और जब आप उसको vertically कटते हो तो उसकी focal length या तो increase हो जाती है फिर decrease हो जाती है अब यहां पर एक तो यह वाला fact है दूसरा fact है कि आपने अलग-अलग refractive index के material से बना रख है तो मैंने बताया कि यह वाला जो part है यह पहले कभी न कभी एक पूरा lens रहा होगा इसी material का आपने काट के इतना सा हिस्सा ले लिया तो यह पूरे lens की तरह behavior करेगा बट उसकी focal length क से define होगी इसके refractive index है similarly यह एक पूरे lens की तरह behavior करेगा बट इसकी focal length अलग होगी जो की इसके refractive index है define होगी तो एक तरीके से आप यहां पर देख सकते हो कि तीन lenses हैं और तीनों की focal length अलग-अलग है तो object जो है वो उसका उसकी जो image है तीनों अपने-अपने अलग-अलग हिस जाफ से बिनाएंगे तो आपको तीन different images दिखाए देगी यहां पर और तीन different images दिखाए देगी यानिका option number two जो है वो correct हो जाना चाहिए इसके और भी variation मिलते हैं जैसे आपको कहीं मेर ऐसा बोला जाता है कि एक lens है उसके lower half portion को आपने एक black color से paint कर दिया तो बताओ जो focal length है या फिर जो कोई object है उसकी image है उसकी position पर क्या फरक पड़ेगा तो ध्यान देना आपकी image या उसकी focal length के उपर कोई फरक नहीं पड़ेग intensity aperture के square के directly proportional होती है तो अगर आप aperture को half कर दोगे तो brightness जो है वो 1 by 4 times क्या हो जाएगी कम हो जाएगी तो ऐसे question भी कहीं बार पूछे जा सकते हैं पड़ हमें के वलोर के लितनी information ध्यान में रखनी है राइट if a plano-convex lens the radius of curvature of the convex surface 10 cm and the focal length of the lens is 30 cm then the refractive index of the material of lens will be plano-convex lens ठीक है यहनी के ऐसा है अब देखना radius of curvature of the convex surface तो इसकी जो radius of curvature है इदर की तरफ जो होगी r1 उसकी value तो आप देख रहे हो 10 cm होगी और positive और होगी क्योंकि rays जो है वो objects इदर की तरफ आएगी तो rays की direction में ही है जो दूसरे surface है उसकी radius of curvature कितनी होगी तो plane surface जो होती है उसकी radius of curvature होती है finite और sign convention की according होगी तो minus finite इसको आप यह भी देख सकते हो कि आप जमीन पर खड़े हो तो जमीन आपको कैसी नजर आती है plane नजर आती है क्यों क्योंकि धर्ती जो है अर्थ जो है उसकी radius of curvature बहौत ज़ादा है इसलिए हमें जो इतने छोटे से प्राणी है उन्हें इतनी ज़्यादा radius of curvature का जो अबजेक्ट हो nearly कैसा नजर आता है plane नजर आता है तो इसको mathematics के अंदर भी यूज़ कर सकते हो कि plane surface की radius of curvature कितनी होती है infinite का बहुत ज़ादा होती है ठीक है तो आर्वन आर्टू के बारे में पता बढ़ गया focal length हमें दे रखिए F क्योंकि convex length है तो positive ही लेंगे 30 cm right then the refractive index of the material of the lens is तो माल लेता है कि surrounding material जो है वो फिले है तो formula लगेगा 1 upon F यानि कि plus 30 is equals to material की refractive index find out करनी है minus 1 divided by 1 1 upon R1 की जगह तो रख सकते है 10 minus 1 upon minus infinity 1 upon infinity तो 0 हो जाएगा तो बच्चेगा 1 upon 30 is equals to mu minus 1 upon 10 10 से 30 चला जाएगा 3 बार ठीक है कर सकते है बना असनी से तो यहाँ पर बच्चेगा 1 upon 3 is equals to mu minus 1 1 को यह तर बेज़ेंगे तो mu की value आजाएगी 1 plus 1 by 3 that is 4 by 3 that is 1.33 पूछा जाए है तो बता देना कि water है जिससे यह material जिस material से यह lens बनाएगा है ठीक ना तो इस तरीक से आप आसनी से next question the focal length of convex lens is 2.5 cm its magnifying power for minimum distance of distinct vision तो सबसे पहले तो ध्यान करना एक अकेला convex lens किसकी तरह behave करता है simple microscope की तो इसकी focal length अपनों को दे रखी है f is equals to 2.5 cm ठीक है अब और d जो minimum distance of distinct vision है वो कितना होता है 25 cm होता है ठीक है its magnifying power for minimum distance of distinct vision तो जब d के उपर image बनती है तो उस condition में magnifying power होती है 1 plus d upon f यानी कि 1 plus 25 divided by 2.5 2.5 से 25 को divided करोगे तो कितनी पार चला जाएगा 10 and 10 plus 1 करोगे तो m की value आजाएगी 11 यानी कि option number 3 जो है वो प्रेक्ट हो जाना चलिए next question an astronomical telescope of magnifying power 8 is using two lenses spaced 45 cm apart the focal length of the lenses used are ठीक है तो वैसे तो देखो इस question में आपको इधान रखना है कि astronomical telescope के लिए जो tube length हुआ करती थी वो हमेशा f o plus f e के equal हुआ करती थी खासकर तब जब आपकी जो final image है वो infinity भी बन रही हूँ यानी कि जो 45 है कि f o plus f e के equal होनी चाहिए अब देखो ऐसा तो केवल और केवल एक ही option के अंदर हो रहा है 40 plus 5 एक ही 45 मिल रहा है और किसी भी option में नहीं हो रहा तो being smart हम बिना कुछ करें option number one जो है वो tick कर सकते है but actual में तरीका क्या होगा इस तरीके की questions को करने का तो वो अपन देखते है तो astronomical telescope of magnifying power 8 is made using two lenses spaced 45 cm तो सबसे पहले तो हमें पता पढ़ गया कि f o plus f e ये किस के एक पल आजाना चाहिए 45 cm के एक पल आजाना चाहिए और magnifying power होती है f o upon f e ये किस के एक पल दे रखे 8 के एक पल यानि कि f o को आप रख सकते हो 8 times f e जैसे यहां पर रखोगे 8 times f e plus f e किस के एक पल हो जाएगा 45 cm यानि कि 9 f e is equals to 45 cm यानि कि f e जो हो जाएगा 45 divided by 9 that is 5 cm के एक पल हो जाएगा तो जो आईपीस है उसकी जो focal length है वो तो 5 cm हो जाएगी ठीक है और objective lens जो है यहां पर रख देना f e की value 5 f o की value कितनी जाएगी 40 cm जाएगी option no.1 जो हो correct हो जाएगी simple formula जाद होने चहिए अधरवाइस तो आप करी सकते हो ने आपके भी तरीका पता है next question the magnifying power of a telescope is 9 when it is adjusted for parallel rays the distance between the objective and eyepiece is 20 cm the focal length of the lenses are तो again objective और eyepiece के बीची जो distance है वो 20 cm है तो 18 और 2 भी हो सकती है 10 और 10 भी हो सकती है 11 और 9 भी हो सकती है 15 आपकी बार जो options है हो थोड़े से smart तरीकी से दिए हो है तो सबसे पहले तो होई f o divided by f e is 9 यानि कि f o किसके एक पर हो जाएगा 9 times f e के एक पर हो जाएगा 10 f e 20 cm के एककोल आजाएगा यानि कि f e कितना आजाएगा 2 cm और अगर f e 2 है तो f को कितना हो जाना चाहिए 18 cm और option number 1 correct हो जाना चाहिए similar question right a plano convex lens fits exactly into a plano concave lens very good their plane surfaces are parallel to each other देखो ऐसा है एक तो है plano convex lens ऐसा और दूसरा है यह वाला plano concave lens इस तरही का दोनों को चिपका दिये गया है मैंने दोनों को अलग-अलग बना दिया ताक यह आपको प्राइक्राम में अच्छे से दिख जाए their plane surfaces are parallel to each other if lenses are made of different materials of refractive indices इसका material तो बना हुआ है mu1 और इसका बना हुआ है mu2 refractive indexal material से and r is the radius of curvature of the curved surface of the lenses इसकी radius of curvature भी r है और यह वाली radius of curvature भी r है यह बात अलग है sign convention के according हम इनका sign जो है वो figure out करेंगे बाद में formula लगाते रहे हैं then the focal length of the combination is तो combination की focal length अपन तब निकाल पाएंगी जब दोनों की अलगला focal length हमारे पास में हो तो सबसे पहले इसकी focal length निकालता है किस material से बना हुआ है यह new one बाहर अपन surrounding material मान लेते है अपन अभी इसको भूल जाते है अपन मानते हैं कि दुनिया में अक्यला lens है divided by 1 times इसकी 1 upon यह R1 ठीक है यह तो कितनी हो जाएगी यह हो जाएगी अगर आप देखोगे तो positive infinity और minus इसकी अगर आप radius of curvature लोगे तो इधर की तरफ आएगी तो यह कितना हो जाएगा 1 upon minus R ठीक है कर पा रहे होगे कोई दिक्त नहीं है 1 upon infinity तो 0 हो जाएगा यह minus minus plus हो जाएगा बहार आजाएगा तो 1 upon F1 की value आजाएगी मू 1 minus 1 divided by आद बूलो होगा है नहीं होगा है हो जाएगा इसी तरीके से 1 upon F2 की अगर आपन बात करें तो वो हो जाएगा मू 2 minus 1 divided by 1 अगर इसकी बात करें तो यह radius of curvature negative है तो minus 1 upon R minus आजाएगा ना 1 upon minus R तो minus मैंने पहले जाएगा and minus 1 upon infinity 1 upon infinity तो 0 हो जाएगा यह हो जाएगा मू 2 minus 1 divided by minus R यह 1 upon F2 की value जाएगा हमें पता है 1 upon F जो होता है ठीक है वो किसके एकोल होता है 1 upon F1 plus 1 upon F2 हमाई पास तो दोनों की value है 1 upon F1 की value है mu 1 minus 1 upon R और इसकी value है minus mu 2 minus 1 upon R LCM आगे हैं दोनों का R ऊपर बज़ जाएगा mu 1 minus 1 यहाँ पर बज़ जाएगा minus mu 2 और minus minus plus 1 1 से 1 चला गया तो mu 1 minus mu 2 divided by R that is 1 upon F तो focal length हम से ऊची गई थी वो किसके को जाएगी R divided by mu 1 minus mu 2 option number R divided by mu 1 minus mu 2 that is option number 4 जो है वो क्या हो जाना चाहिए correct हो जाना चाहिए ठीक ना तो अब इस क्योशन को थोड़ा सा केरफूल ही करना है क्योंकि इसके अंदर जो information दी हुई है वो missing pieces के साथ है मतलब हमें find out करके लाना होगा कि formula के अंदर कहां-कहां से कौन-कौन सी जान करी चाहिए तो सबसे पहले तो हमें magnifying power find out करनी है जब final image कहां पर बन रही है least distance पर बन रही है of distinct vision right उस case में magnifying power हुआ करती थी v o divided by u o times 1 plus d upon f e अब देखो हमें d पता है 25 cm होता है f e हमें दे दिया गया है 20 mm हमें ना तो v o पता है ना ही u o पता है लेकिन हम यह ज़रूर पता है कि v o और u o objective lens से related है और objective lens के लिए अगर हम lens formula लगाएंगे तो बनेगा 1 upon v o यह positive होगा क्योंकि image जो है पहले lens से objective lens से दूसरी तरफ बनती है minus 1 upon minus u o object जो है वो lens के एक तरफ रखा हुआ होता हो और उदर से light rays आती है तो lens से object तक जाने के लिए आपको light rays के opposite direction में जलना पढ़ेगा sign convention के according ही negative क्योंकि lens हमारा convex lens होता है converging lens होता है तो focal length अपने लिख सकता है positive that is f o तो यह बन जाएगा 1 upon v o plus 1 upon u o is equals to 1 upon f o ध्यान दो हमें f o दे रखा है और u o और v o के बारे में हमसे जानकारी पूछी गई है तो मैं क्या रहता हूं इस पूरी equation को v o से multiply कर देता हूं तो यह आके तो बच जाएगा 1 यहां पर आजाएगा v o upon u o और यहां पर आजाएगा v o upon f o ठीक है तो अब मुझे पता पढ़ गया कि v o upon u o इसकी जगह हम चाहें तो v o upon f o minus 1 यह वाली information भी use कर सकते हैं तो हमारा जो formula होगा वो change हो जाएगा v o divided by f o minus 1 times 1 plus b upon f e अब दिखो एक candidate खतम होगा अब हमें 3 जीज़े पता है हमें f o पता है d पता है f e पता है v o नहीं पता अभी था भी चलो इसको भी डूंड के लेकर आता है तो उसके लिए हम क्या करेंगे हमें पता है l जो होता है किसके एकवल होता है v o plus u e के एकवल होता है अगर magnitude को एड़ करें तो राइट यो कितना होगा और u e कितना होगा अब हमें l पता है बट यहां पर u e नहीं पता तो इसको डूंड के लिए कि आएंगे हम तो इसके लिए जब जो आइपीस लेंस है उसके लिए जब अपन लेंस फॉर्मला लगाएंगे तो बनेगा one upon final image कहां पर बन रही है minus d पर क्योंकि इस case में आइपीस से जो image बनती है ना वहां तक पहुंचने के लिए आपको light rays के opposite direction में जाना पड़ता है फिर minus minus u e फिसक बस्ट हो यह भी कौन मेंस होता है तो plus f e तो हम सबसे पहले तो यहां से u e की value find out करेंगे तो यहां से u e की value कितनी है यह plus हो जाएगा तो 1 upon u e is nothing but इसको दर ले जाएंगे 1 upon d plus 1 upon f e आ रहा है थोड़ा मुझा समझ में कोई दिक्कत नहीं है तो अगर आप देखो इस पूरी की पूरी equation को आप किस से multiply कर दो अगर d से multiply कर दो तो यह बन जाएगा d upon u e is equals to 1 plus d upon f e तो d upon u e की जो value है वो 1 plus d upon f e के एक बलोगी और हमें सारी की सारी चीजे पता है तो हम चाहे तो आसनी से यूई की value findout कर सकते है चलो खेर हमें तो u e की value findout कर नहीं थी इस रस्ते पर जाना ही नहीं था था हम तो u e की value find out करते है तो हम एग बार इसको इस तरफ जाते ही नहीं हम तो इनकी वेल्यूस रखते हैं हम तो यह आजाएगा 1 upon ue is equals to 1 upon 25 cm 25 cm को मिटर में convert करोगे तो divide by 100 करोगे वो चला जाएगा 25 divided by 100 होगा 100 चला जाएगा उपर यहां से ue की जो value निकल के आ रही है वो कितनी निकल के आ रही है वो कितनी निकल के आ रही है 1 upon 54 और जब इसको अपन यहां पर रखेंगे तो वी ओ की जो value निकल के आएगी वो कितनी निकल के रही है एल कितना दे रहा है आपको 20 cm 20 cm को आप 1 by 5 मिटर भी लिख सकते हो minus ue यानि की 1 by 54 मिटर तो यह हो जाएगा आपका 54 minus 5 that is 49 divided by 5 into 54 0 यह हो जाएगा 270 ठीक है कर सकते हैं यहां तक की तो कोई दिक्कत नहीं है तो हमें वी ओ की value successfully मिल गए तो अब हमारे पास में वी ओ आ गया F को दिया हुए F की दिया हुए D दिया हुए तो हम finally M find out कर सकते हैं तो VO की value तो कितनी है 49 divided by 270 और FO की value कितनी है 7 mm यानि की 7 divided by 1000 तो 1000 चला जाएगा ऊपर minus 1 times 1 plus D कितना है 25 divided by 100 cm में और F कितना देखा है 20 mm तो 20 रह जाएगा नीचे और 1000 चला जाएगा उपर सबको मीटर में गणोट कर लिए calculation आसान हो जाएगी राइट यह 7 से 7 times चला जाएगा ऊपर बन जाएगा 7000 तो जब आप solve करोगी तो यह बन जाएगा 7000 minus 270 divided by 270 और इधर करोगे तो यह 0 से 0 चला जाएगा डबल 0 से डबल 0 चला जाएगी 25 divided by 2 करोगे तो 27 divided by 2 रह जाएगा 27 से 270 कर जाएगा 10 times ठीक है और 7000 में से 270 अगर माइनस करोगे तो आप देखोगी 7000 में से 270 माइनस करेंगे तो बचेगा 0, 10 में से 7 चले जाएगे 3, 9 में से 2 चले जाएगे 7, 6, 6, 7, 3, 0 बचेगा divided by 10 into 2, 0 से 0 चला गया और 2 से डिवाइड करोगे तो यह 3 times चला जाएगा फिर again 3 times आएगा 13, फिर 6 times आएगा 1, 0.5 और इसके सबसे जो closest answer आ रहा है वो है option number 1 यानि की 337 ठीक है तो हमने इतनी मशक्कत करके निकाला फिर भी ठीक है approximate answer लिखा हुआ है बट ठीक है इतना काम चला जा सकता है तो ऐसे question के अंदर आपको सारे के सारे concept लगाने की ज़रवत पढ़ सकती है न और आसान है थोड़ा बहुत length ही हो जाएगा अग्या next question लिखते है a concave mirror of focal length f1 placed at a distance of d from a convex lens of focal length f2 a beam of light coming from infinity and falling on this convex lens concave mirror combination returns to infinity the distance d must equal to तो इसके अंदर बहुत सारी चीज़े हैं जो कि सीखने लाएग है सबसे पहले तो हमें lenses का और mirror का combination बनाने के लिए कहा गया है अब बच्चे घबरा जाते हैं बट इसमें घबराने वाली कोई बात नहीं है हमने सारे के सारे formulas पड़े हुए उनको one by one by one अपनों को क्या करते जाना है apply करते जाना है दूसी चीज़ यह है कि अगर infinity से rays आती है तो उनको normally paraxial rays माना जाता है मतलब जो principal axis के parallel beam होती है वो माना जाता है तो सबसे पहले तो आपका एक lens रखा हुआ है यहां पे राइट और इस lens के उपर किस तरीके से rays आ रही है principle axis के parallel rays आ रही है तो यह कहां पर focus हो जाएंगी इसके focus point के उपर क्या हो जाएंगी सारी के जारी आके focus हो जाएंगी इस तरीके ठीक है यहां तक की बात समझ में आ तो यह जो distance है यह कितनी हो जाएगी हमारी focal length f2 के equal हो जाएगी convex lens की जो focal length हो कितनी देर रखी है f2 और तहां रखना ही positive होगी sign convention के according हमें जब यह f1 f2 दी जाती है न तो इनके अंदर sign included होता है देखना इसकी वज़े से अभी थोड़ा बहुत आपको answer के अंदर हो सकता है confusion अब आपको इसके आगे mirror रखना है mirror पर टकराएंगी यह सारी की सारी rays और फिर उसके बाद में वापस से यह infinity तक लौट जानी चाहिए तो ऐसे question में आपको इद्हां दिना किया यह काम तो केवल और के तब हो पाएगा जब images जो है mirror के बाद में अपनी जो path है अपना जो path है उसको दुबारा से क्या करने लग जाए ट्रैवर्स करने लग जाए तो आप mirror को किस distance के उपर रखोगे आप mirror को जानबुच के ऐसी distance के उपर रखोगे एक तरीके से इन parallel rays को इनों नहीं यहाँ पर focus कर दिया तो इस mirror के लिए तो आप यह source कितना भी है उपर आप सोचो क कि अगर इससे हमें खुब सारी light की rays निकान ली है और उनको टकरा के वापस से अपना path retrace करना है तो उस सारी की सारी rays कैसे अपियर होनी चाहिए नॉर्मली अपियर होनी चाहिए और एक spherical mirror के लिए जो normal होता है वो उसकी हमेशा कहां से निकलता है center of curvature से निकलता है तो यह इ रख राएगी और वापस से लोट जाएगी इसलिए अपने path को retrace करेगी और फिर वापस से lens के बाद में क्या हो जाएगी पैडल हो जाएगी तो हमें पता बढ़ गया कि यह जो point है इस mirror का क्या होना चाहिए center of curvature होना चाहिए अब अगर आप यहां से इस point तक आ रहे हो तो आपकी जो distance है वो sign convention के according कितने होनी चाहिए minus twice of f1 होने चाहिए अब ध्यान दो यह जो concave mirror है ना इसकी focal length और all negative होती है तो यहां पर जब negative रखोगे ना तो negative negative अपने यहां भी positive हो जाएगा और all distances हमेशा add ही होंगी बट हमें तो बोल दिया गया है कि यह इसकी focal length f1 है तो उसके अंदर negative sign छुपा हुआ है इसलिए हम sign convention के साथ यहां पर रखे है यह distance हो जाएगी positive f2 और यह distance हो जाएगी minus twice of f2 center of curvature जो होता है पता है ना focal length radius of curvature की half के इकल होती है तो यह दोनों के बी happiness f plus f2 इसको पहले लिख लिए इसको बाद में लिख लिए option number 2 जो है क्या हो जाना चाहिए correct हो जाना चाहिए जहां दो confused मत हो जाना आपको लग रहा होगा कि सर इसमें से इसको minus कि है बट ऐसा है नहीं हमें जो f2 है यह अपने आप positive number होगा और जो f1 है क्योंकि वो concave mirror की focal length होगा तो अपने आप negative number होगा negative negative positive होगी और और यह दोनों distances add होगी तो इसकी tension आपको लेने की ज़रत नहीं है तो ऐसे question को आपको थोड़ा वो patience के साथ करना है चोटी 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 concept जो है वो apply करते जाना है आप question के answer से पहुँच जाओगी next question देखने फटा फटा फट से for a normal eye the cornea of eye provides a converging power of 40D and the least converging power of the eye lens behind the cornea is 20D using this information the distance between the retina and the cornea eye lens can be estimated तो अगर हम दोनों lenses को combine कर दें तो वो कुल मिला के कहां पर focus करती है cornea के उपर focus करती है right sorry cornea क्या मतलब आपकी जो screen है ठीक है उसके उपर focus करती है तो the distance between the retina sorry retina बोलते है उस eye के उस portion को जहांबर finally आपकी image जो है वो focus करी जाती है cornea lens के द्वारा और eye lens के द्वारा उस particular frame को क्या बोला जाता है retina बोला जाता है तो इन दोनों lenses की power को हमें combine करना है तो total power कितनी हो जाएगी 40 plus 20 क्योंकि दोनों convex होते है nature के अंदर उसको 1.67 भी लिख सकते है option number 4 जाना चलिए असान जीशन है right next question देखते है तो identical thin plano convex glasses glass lens each having radius of curvature 20 cm are placed with their convex surfaces in contact तो ऐसे रखे हुआ है एक इस तरीके से रखा हुआ है और दूसरा इस तरीके से रखा हुआ है और इन दोनों के बीच वाला जो हिस सैद है intervening spaces filled with oil of refractive index 1.7 the focal length of the combination is तो एक तरीके से तीन लेंज बन गहां एक यह वाला बन गया एक यह वाला बन गया और एक यह वाला बन गया तीनों के अलग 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 focal length निकाल सकते हैं और फिर तो हम combination of focal length अलग आप फंडा लगा सकते हैं तो देखो first lens की निकालता है 1 upon f1 is equals to ठीक है किस से बना हुआ है two identical thin plano convex glass lenses 1.5 से बना हुआ है तो 1.5 minus 1 divided by 1 r1 की जगे तो आजाएगा infinity r2 की जगे आजाएगा यह इदर की तरफ है negative sign minus कितना है radius of curvature 20 ठीक है minus minus plus हो जाएगा 1 upon infinity 0 हो जाएगा तो 1 upon f1 की value आजाएगी 1.5 में से बन चला गया तो 0.5 और यहां पर बच जाएगा यह तो हो गया 0 1 by 20 ठीक है अगर आप इसकी निकालोगे तो इसकी भी कितनी निकल के आएगी 40 cm निकल के आएगी क्योंकि दोनों identical है ठीक है कर सकता है पने तो कोई दिक्कत नहीं है तो f1 भी आ गई और f3 भी कितनी आ गई आपकी प्लस 40 cm आगे अब अपन निकालते है f2 तो 1 upon f2 देखना ध्यान देना किस material से बनी हुई है यह यह बनी हुई है oil से जिसकी refractive index कितनी है 1.7 1.7 minus 1 अभी इन दोनों को भूल जाओ भी मानते हैं यह अक्यला lens रखा हुआ है divided by 1 इसकी पहली जो radius of curvature है वो negative side में है और जो दूसरी है वो positive side में है तो पहली तो negative side में है इसलिए minus 20 यह प्लस तो खेर formula में होता ही है confuse ना हो जाओ मैं दुबारा से लिख देखा हूँ ठीक है तो 1 upon minus 20 और जो दूसरी है वो positive हो जाएगी तो 1 upon 20 और और दोनों negative हो जाएगी तो 1 upon F2 की जो value आएगी वो आएगी 1.7 minus 1 करेंगे तो 0.7 और यहाँ पर 1 upon 20 और 1 upon 20 add हो जाएगी दोनों negative होंगी तो minus 2 upon 20 ठीक है तो इसको 0.7 हटाओ कि 100 से ला जाएगा 1 upon F2 की value आप लिख सकते हो 2 upon 20 हुआ है यहाँ पर राइट minus 2 upon 20 2 से 20 चला जाएगा 1 upon 10 तो minus 7 divided by 100 ऐसा लिखा जा सकता है और 1 upon F1 को कितना लिख रहेते हैं हम 1 divided by 40 लिख रहेते हैं तो अब हमारी जो और ओर और फोकल लेंथ होगी हो जाएगी 1 upon F1 plus 1 upon F3 plus 1 upon F2 सबकी value रगो यह जाएगा positive 1 upon 50 यह जाएगा positive 1 upon 40 और यह जाएगा आपका negative 7 divided by 100 तो यह जाएगा 2 upon 40 minus 7 divided by 100 इसको आप आसानी से calculate कर सकते हो 2 divided by 40 को लिखा जा सकता है 1 divided by 20 minus 7 divided by 100 LCM आजाएगा 100 इदर बचेगा 20 को 5 और यहां पर बचेगा 7 यानि कि minus का 2 divided by 100 हमें यह focal length ही find out करनी थी ना तो F की value आजाएगी minus 100 divided by 2 that is minus 50 cm तो option number 2 जो है वह आपका correct होजाना चाहिए जैसा जैसा कहा गया है वैसा वैसा करते जाओ थोड़ा बहुत patience रखने हैं आप question के आंटर तक जरूर पहुंज़ों next question 2 identical glass mu g is equals to 3 by 2 glass की refractive index equi convex lens of focal length f each are kept in contact the space between the two lenses is filled with water the focal length of the combination is तो identical glass equi convex lens ऐसे हैं दोनों के दोनों और इन दोनों का इक दूसे से contact में रख दिया गया है तो आपकी बार वही पिछले question की तरह है तीन lenses हो जाएंगे तीनों की अलग-अलग focal length निकाल लेते हैं पहले की निकालते हैं 1 upon f1 किस से बने हो है ग्लास से तो 3 by 2 का 1.5 दी लिख स इस तरफ है positive और दूसरी वाली इस तरफ है negative तो negative negative मिलागे वापस से positive हो जाएगी तो 2 upon R हो जाएगा 1 upon f1 की value आगी आपकी 0.5 इसी तरीकी से 1 upon f3 की value भी आजएगी 1 upon R क्योंकि इस भी convex lens है अब बीच वाले की बात करता है 1 upon f2 किस से बना हुआ है पानी से पानी की जो refractive index होती हो 1.3 की 4 by 3 है ना चलो 4 by 3 ले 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 लेते हैं 4 by 3 minus 1 divided by 1 इसकी ये negative हो जाएगी 1 upon minus R और इसकी ये positive हो जाएगी तो minus 1 upon R दोनो negative है add हो जाएगे तो 1 upon f2 की value आएगी 4 by 3 में से 1 चला गया तो कितना बचेगा 1 divided by 3 और यहाँ पे आजाएगा आपका minus 2 divided by R आपने total focal length निकाल ले हैं आपको रैट तो आप क्या करोगी 1 upon f is equals to 1 upon f1 that is 1 upon R 1 upon f3 that is 1 upon R and 1 upon f2 that is minus 2 upon 3R 3R आजाएगा LCM इधर बचेगा 3 इधर बचेगा 3 और इधर बचेगा 2 3 plus 3 6 minus 2 करेंगे 4 4 divided by 3R तो f की value आजाएगी 3 by 4 times R और अगर आप इन दोनों lenses की जो focal length है वो दी होई है ना f तो वो f R के एकवल है तो इस R के जगे आप f भी लिख सकते हो यह f total लिखनो ठीक है ना इसको तो total जो combination है वो कितना आजाएगा 3 by 4 times f के एकवल आजाएगा मतलब option number 2 जो है वो correct हो जाना चाहिए है right next question देख जाए least distance of distinct vision is 25 cm what will be the magnifying power of simple microscope of focal length 5 cm if final image is formed at minimum distance of distinct vision those case में magnifying power हो जाती है 1 plus d upon f one d दे रखा 25 cm और focal length कितनी दे रखी है simple myo focal length 5 cm 5 cm 25 चला जाएगा 5 times तो आजाएगा 6 तो अब क्या हो गया कि यह जितने भी questions थे इसके अंदर हमने different combination of lenses और जो भी आपके optical instruments उसके उपर जो questions need के अंदर पूछे जाते हैं questions बहुत ही जञदा variety के बन सकते हैं हर question को iis minimum information की वेइसिसा़स पर target किया जा सकता है बट मैंने इस वीडियो के अंदर mainly उन questions को focus किया है जो की अक्सर need के अंदर पूछे जाते है या इस type के जो question अक्सर need केंसी पूछे जा सकते हैं, तो इस बार के अंदर जो NEET में question पूछा जाएगा उसके बहुत ही ज़्यादा chances हैं कि वो इनी question से मिलता जुलता हो बट फिर भी आपको practice करनी है आपको chapter wise test series के अंदर appear होना है, वहाँ पर आप इस fund day को test करोगे कि क्या वाकई minimum information के basis फे maximum variety of questions किये जा सकते हैं I hope आपको मज़ा आ रहा होगा most wanted series के अंदर मैं मिलता हूँ आपसे next video के अंदर Thank you